एक लड़के को अपने नेबर में रहने वाली लेडी अच्छी लगने लग जाती है उसके बारे में उसने और भी जाना तो बहुत सारे राज बाहर आए Hello friends, आज मैं आपको American Affair 2008 की एक Hollywood movie explain करने वालो ये एक coming of age movie है अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा बिना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हम अमारे main character Adam को देख सकते है Adam अपने स्कूल में था वो अपने फ्रेंड से कहता है कि वो लड़का तुम्हें गे बुला रहा है कि इसके बारे में तुम कुछ भी नहीं करोगे वैसे भी तुम कुछ कर भी नहीं सकते इस तरीके से जिडाने के बाद Adam के फ्रेंड ने उस लड़के को बहुत मारा जब ये फाइट खदम हुई तो Adam को भी मारता है Adam है Catholic स्कूल में बढ़ता है तो वहाँ की सिस्टर वहाँ पर आए और इन दोनों को लेकर जाती है इन दोनों को एक दिन के लिए डिटेंशन में डाल दिया गया था Adam का फ्रेंड उससे बहुत ही गुसा था क्योंकि उसकी वज़े से ही फाइट हुई थी Adam भी रेलाइस करता है कि उसका एक करना बहुत ही गलत था तो उसे हो सौरी भी कहता है आज जो फाइट हुई थी इसमें Adam का टीथ तूट चुका है वह घर जाकर इसे गल्यू से चिपका लेता है रात में डिनर करते वाग कुछ न्यूड मैगजिन्स वो पढ़ रहा था तब यह अपनी नेवर पर उसकी नजर बढ़ती है उसकी नेवर हमारी और एक में क्यरेक्टर है जिसका नाम है कैथरीन कैथरीन किसी आदमी के साथ थी उसने कुछ जादा पहना नहीं था एक दिन जब वो घर पर नहीं थी तो जाकर उसका मेल वो लेकर आया इस मेल में उसे प्रेजिडेंट कैनेडी का लेटर मिलता है यह हमारी स्टोरी उस टाइम की है वो जब मेल बढ़कर बाहर आ रहा था तो कैथरीन ने उसे नोटीस किया वो पुछते हैं तुम यहां कर क्या रहे हो एडम ने कहा कि मैं कुछ काम ढूंड रहा हूँ मुझे यूरोप पर ट्रीप पर जाना इसके लिए थोड़े से पैसे अगर मेरे पास होगे तो अच्छा होगा अगर आपके बास कोई काम है तो मैं सब कुछ कर सकता हूँ कैथरीन ने उसे घर में इन्वाइट किया पुछती है तुम क्या कर सकते हो एडम ने कहा क्यूजल जो भी चीज़े होती है घर का काम, गार्डन यह से मैं मैंनेज कर सकता हूँ कैथरीन भी एडम को गार्डन का काम देने के लिए मान जाती है कैथरीन की घर में उसका और प्रेजिडन केनेडी का फोटो था कैथरीन गहती कि वो मेरा फ्रेंड है प्रेजिडन केनेडी का फ्रेंड होना यह बहुत ही बड़ी बात थी एक बार जब Adam की मदर प्रेजिदेंट से मिली थी तो बहुत ही ज़ादा एक्साइट थी Adam राज में हमेशा Catherine को खिड़की से देखता है उसके फोटोस भी लेता है अगली दिन स्कूल में Adam की फ्रेंड फेट उसे बात कर दिया उसे लाइक करती थी तो आज शाम उसने अपने घर पर उसे बुला लिया बहाना तो सिर्फ म्यूजिक सुनने का था ये बात कर बात है उससे पहली वहाँ पर सिस्टर आगे एडम के कान खिच कर उसे वहाँ से लेकर जाती है घर आने पर एडम कैथरिन के पास पोचता है उसे कहता है कि आपने मुझे गार्डन का काम दिया था Catherine के घर में Adam ने बहुत सारी पेंडिंस देखी यह सब Catherine की पेंडिंस थी Adam कहता है इसमें तो सिर्फ मुझे कलर दिखाई दे रहे है उसे कुछ भी लोग वेगर आप कुछ भी इसमें दिखाई नहीं देते Catherine कहती है तुम्हें उसमें जो भी देखना है वो तुम देख सकते हो वैसे भी इसका फॉर्म डेड़ हो चुका है इसका मतलब है यह स्लोली स्लोली मर रहा है वो फिर Adam को अपनी गार्डन दिखाने के लिए लेकर गी एक बहुत ही ब्यूटिफुल गार्डन थी पर Catherine कहती है मुझे इससे पूरी तरीके से मिटा देना है इसके बाद वो फिर से प्लान करेगी Adam भी समझ गया कि इस गार्डन की फुल मूर्शा जाते है इस वज़े से Catherine इसे फिर से बनवा रही है Adam गार्डन में काम करने लगया और थोड़ी देरे बाद Catherine उसके पास है और वो बहुत ही अच्छे से ड्रेस थी Adam गहता है आप बहुत ही ब्यूटिफुल लग रही हो Catherine हसती है और वहाँ से चली जाती है Adam जब रात में घर पर है तो उसकी मदर फादर नोटिस करते है उसके कपड़े बहुत ही जादा खराब है वो Catherine के लिए अब काम करता है इसके बारे में उसने उन्हें बता दिया इस बात से उसकी मदर बहुत ही जादा अफसेट हो गई थी उसे समझा दिया कि Catherine एक अलग टाइप की लेड़ी है तो हमारी तरह नहीं है उसने बहुत ही अलग अलग चीज़े की हुई है उसे इंडारेक्ली बता रही थी कि Catherine का character अच्छा नहीं है Adam कहता है कि आपने ही तो कहा था कि मुझे कुछ पैसे कमाने चाहिए ये बात Adam के फादर को भी सही लगी वो कहते हैं तुम काम तो कर सकते हो पर काम हो जाने के बाद डारेक्ली घर पर आना आजरात फिर से Adam कैथरीन के घर के सामने नज़र रख रहा था तो उसने देखा कि बहुत बड़ी बड़ी गाड़िया खड़ी हुई थी उसने अपनी दूरबीन लगा कर देखी तो प्रेसिडेंट कैनेडी को वहाँ देखता है वो इस बात से शौक्ट हो गया अगली दिन गाड़न पर काम करते हो उसने कैथरीन से का कि आप जब बोल रही थी कि प्रेसिडेंट कैनेडी आपका फ्रेंड है तो आपने बहुत ही सच कहा था मैंने कल रात उन्हें आपके घर में देखा कैथरीन गुस्ता आओकर बोल थी इस बारे में तुम भूल जाओ कभी भी इसके बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए कुछ चीज़े प्राइवेट रखनी चाहिए आडम का उपने पेरेंट से पता चला था कि कैथरीन का भी एक बेटा था इसके बारे में भी उससे पूछ लेता है कैथरीन गहती ही कि अब वो तुमारी एज का होता वो बहुत ही स्वीट था कैथरीन आडम को उपने बेटे का दरा समझती है या Adam को अच्छा नहीं लगता, दोनों की बातों से में पता चलता है कि Catherine और उसका husband इन दोनों में fight है, थोड़ी देर में जब Catherine गर से बाहर गई तो Adam उसका पीछा करता है, Catherine आज Lucian से मिलने के लिए गई थी, Lucian actual में Catherine के agency के लिए काम करता था, इनके agency influential लोगों को, जैसे President, ब कि उससे उस तरीके से बात नहीं होती है, Catherine गहती है कि वो मेरा कुछ भी सुनने ही रहा, उसरा जब वो President से मिली थी, वो last time था, आज शाम Faith ने Adam को अपने घरवर बुलाए था, उसके घर पर जाता है, ये music सुनते है, और फिर किस करने लग गे, किस करते करते Adam का दाथ निकल हो गए थे, उन्हें लगता है कि इसके बारे में उसे पहले बताना चाहिए था, वो Catherine के घर पर काम कर रहा है, टूत के बारे में नहीं बताया, इन सब बातों से मदर बहुत ही अपसेट थी, एड़म भी अपसेट होकर Catherine के घर के बाहर खुम रहा था, उसने अंदर देखा क पार्टी चल रही है, वो खिड़की से देखने लग या, तभी Catherine का हस्बंड जिसका नाम है Graham, यह उसे पकड़ लेता है, उसने कहा कि इस तरीकी से नज़र रखना गलत बात होती है, मैं तुम्हें जेल में भी डाल सकता हो, उसे पकड़कर घर के अंदर लेकर आया, Catherine अपन से अपने family को पाना जाता है, पर इन दोनों में बहुत बड़े जगड़े थे, Graham नहीं Catherine को President के साथ intimate होने के लिए कहा था, Catherine कह थी कि हमने जो भी किया, इसके बार में सब लोगों को बता है, और सब लोग हम पर रसते है, Graham को भी बुरा लगा और वहाँ से चला जाता है, इस डायरी के बार में सुनने के बाद Catherine जब घर पर नहीं थी, तो Adam उसके घर में आ जाता है, डायरी को ढूंड लेता है, अजानक से Catherine भी किसी और के साथ वहाँ पर पहुँच गई थी, Adam closet में चुप गया और उन दोनों को intimate होता देख रहा था, उस आदमी के जाने के बाद Catherine ने कहा कि मुझे बताए कि तुम यही हो, तुमारा बैक बहार ही पड़ा था, Adam उसे sorry कहता है पर Catherine ने कहा तुम सिर्फ curious थे, वो उसे warn करती है कि फिर से यह सब होना नहीं चाहिए, आजराद Adam और उसके सब friends की party थी, इसमें वो एक game केलते जिसमें Adam और Faith को दोनों को एक मि कुमेट होना चाहता था, पर इस बाद से Faith जरा uncomfortable हो गई, वो उस पर गुस्सा होकर वहाँ से चली जाती है, Adam जब घर पर आया तो Catherine की घर से बहुत ही loud music चल रहा था, उसे देखने के लिए पहुच जाता है, वो बाहरी बारिश में भीक रही थी, वो Adam को देखकर उसके साथ घर में आती है, वो ड्रिंग ले रही थी तो उसने Adam को भी ड्रिंग ओफर किया, इसके बाद वो Adam के साथ पेंट करने लग गई, Adam ने Catherine को किस करने का ट्राइ किया, पर Catherine उसे रोक ले दिया, इसके बाद इस दोनों पेंट से ही खेलने लग गई, सुबा मॉर्निंग में हम द आती है, वो रात में Catherine के पास था, ये बात पता चलने के बाद वो फादर से कहती है, कि अभी के भी उसके पास जा, उसे कहो, कि Adam से कोई भी ओर रिलेशन्शिप ना रखे, Adam को कोई भी काम करने की ज़रुद नहीं है, फादर जब Catherine के पास पहुचे, तो Lucian वहाँ पर आय कि प्लीज आडम को कोई भी काम मत देना, Catherine भी इस बात के लिए मान जाती है, घर पर आने पर फादर वे आडम पर बहुत ज़्यादा गुसा हो गए थे, वो कहते हैं, Catherine से कोई भी रिलेशन्शिप अब तुमें नहीं रखनी है, तुम स्कूल जाओगे, और सिधा घर पर आ आज लूशियन Catherine को समझा रहा था, कि तुम President को समझाने की कोशिश करो, कुछ ना कुछ तो चीज़े बदलनी चाहिए, वरना President को भी बदलना पड़ेगा, Catherine समझ गए कि कुछ ना कुछ तो गडबर होने वाली है, उसने President को कॉल करकर वान करने की कोशिश की, पर उसे पूर कैनेडी का असेसिनेशन हो जाता है, एडम को जब यह बात पता चली, तो Catherine के पास आया, वो बहुत ही डिस्टब्ट थी, रो रही थी, एडम उसे सहारा देता है, Catherine कहती है, इसमें मेरी गलती नहीं थी, मैंने उसे वान करने की बहुत कोशिश की थी, मोगे का फायदा उठा कर, एडम कैतरीन के साथ इंटिमेट होना चाता था, पर Catherine गुस्सा आओकर उसे वहाँ से निकाल देती है, Catherine को पता चला कि उसकी नोटबुक गायब है, यह उसके लिए बहुत इंपोर्टन थी, वो एडम के घर पर आई, पर मदर उसे बात करती है, एडम उसे मिलने नहीं Catherine ने का, कि एडम के पास मेरी एक चीज है, प्लीज उसे वापस करने के लिए कही है, गर उपर Catherine से मिलने के लिए उसका आजबन Graham आय हुआ था, उससे कहता है, प्लीज नोटबुक वापस कर दो, इससे तुम बहुत ही सेफ रहोगी, Catherine कहती है कि जब मैंने तुम से शादी की तुम बहुत ही अलग परसन थे, अब तुम क्या बन चुके हो, Graham कहता है कि resident की date तो होने वाली थी, वो किसी का भी सुनता नहीं था, इसमें किसी की भी गलती नहीं है, वो Catherine से sorry कहता है, उसने कहा हमारे बेटे की date के बाद मैं सिर्फ तुमें ही दोशी मान रहा था, वो एक accident था, जिसमें Catherine दोशी नहीं थी, Graham ने कहा कि प्लीज मुझे माफ करतो, वो फिर से उसके साथ नहीं जिन्दगी स्टार्ट करना चाहता है, कहता है हम इन सब से दूर एक अलग country में चले जाएंगे, Catherine भी इस बात के लिए मान के, शाम में वो Lucian से मिलने के लिए जाती है, उस जो बता है कि तुमने उसे छुपाई हुए है, किसी ऐसे आदमी के पास, जिस पर मैं शक भी नहीं करूँगा, Lucian को बता था कि डायरी एडम के पास है, Catherine इस बात से बहुत ही डर गी, वो Lucian के पास आती है और कहती है, प्लीज वो डायरी मुझे वापस करतो, अब मैं यहां प्लीज आपको ढूंटी रहनी चाहिए, कुछ न्यू चीज़े ट्राय करना चाहिए, यह एडम के लिएक लाइफ लेसन था, अगली दिन स्कूल से जब एडम जल्दी घर पर आता है, तो उसका कमरा देहसनेस पड़ा हुआ था, Lucian घर पर आकर Catherine की डायरी लेकर गया था, एडम कैथरिन की घर पर पहुचा, तो वहाँ Lucian है, उसने उस डायरी को जला दिया, Lucian एडम से कहता है, कैथरिन ज़रा डिस्टरप थी, उसने अपनी लाइफ अच्छी दरीगे से जीए, और लास्टली वो ज़रा कन्फियूस्ट हो कही थी, जो तुमने पढ़ा और देख पर लुशन के खिलाब वो कुछ कर भी नहीं सकता, कैथरिन की डेट के बाद एडम बहुत अपसेट था, स्कूल में अपनी फ्रेंड्स के साथ उसकी बंती नहीं थी, क्योंकि फ्रेंड्स के बीच में उसने फाइट लगाई थी, उसके फ्रेंड्स मिलकर उसे बहुत मारते उसने जो भी किया इसका उसे बहुत regret होता है, गर पर आने के बाद उसे गैथरिन से एक कुरियर मिला, उसने मरने से बहले एडम के नाम पर है कुरियर कर दिया था, इसमें पेंटिंग के अलग-अलग parts थे, इस parts को जोडने के बाद एडम की picture बनी, गैथरिन के date के बादढ और हमको somewhat एक closure मिल जाता है इस experience से हो सिखेगा और आगे बढ़ेगा इसे के साथ यह movie end हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे like कर दीजेगा यह बहुत सारे movies लेकर आधा रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इंडिविशन